हाई याईस वेलकम बेक टू डिल रूप मैं आपके लिए एक सांदर वीडियो लेके आ रहा हूं डिल रूप से अभी इंडिया भास इंगलों का सीरीज शुरू होने बाला है सो मैं आपके लिए लेके आ रहा हूं एक सांदर वीडियो मैं आपको इस वीडियो में बताऊंग आप केसे इंडिया भास इंग्लोन सीरीज का सारे मेंस फ्री में आपको मोबाइल पर देख सकते हैं प्लास में आपको बताऊंगा फूड़ सीडूल्स ओप मेच मेनूज कहां पर होने बाला है टाइमिंग क्या रहेगा डेट क्या रहेगा एंड स्क्वार्ड बोर्स तीम का क आपको आपड़ नहीं कर सकते हैं आपको हमाराव वेबसाइट पर देखने को मिल जाता है नहीं तो आप हमारा टेलीग्राम चैनल भी जॉइन कर सकते हैं आपको आप दिखने को मिल जाएगा लिंक डिस्वी सब्सक्राइब बहुत टेलीग्राम यह वेबसेट का है सो आप पढ़ सकते हैं यहां पर देशते हैं इंगलोड का टेस्ट में सुरू हो रहा है फेबवारी 5 से यहां पर अब्ट में और देखने को मिलें आपको फोर्ट टेस्ट खेला जाएगा इसके बार रहा है कि यहां पर टीट्वेंडी आएगा इसके बाद आको वांडे आए तो सारे आपको स्कुर्ण के साथ आ हमरा साइट पर देखने को मिला है हैं आप स्कीण पर और देखने को मिला सो अभी में टोपिक है इंडिया बाइस इंगल्ण में सारे सीरीज का लाइप देलिकाश कहसे रीवे मिलेगा यह सब से पहले हां आमरा चनल पर आपको दीखने को मिला सो अमरा चनल को जोरू सबस्फथा ही करिया इस तरह और वीडियो से इसके पास पर जाना पड़ेगा इसके बाद आपको मिल जाएगा इंडिया इंगलों में का लाइब टेलिखाश होगा आपको देखने को मिल जाएगा आपके पास जियो सीम नहीं है तो यह आपको प्लान मागेगा लेकिन आपके पास जियो सीम है तो मैं आपको रिकबंड तको आपको जाना है आपको प्लेश्टोर पर डालो मादना लूमानना है जीयो पिभी इसके बात इसको इंस्टोल करना है इंस्टाट करने के बाद आपके लिदी कहन आँ हैं आपको लाइप है' देखने को देखने को मिल जाए फोल्कार अपको नाwe करणे दोना इस चैनल को सो हाई था पूरे डीटेलश अब फी कुछ डीटेल नहीं आ रहा इंडावा सेग्लार का यहीं आ रहा है वांडर का स्कवार नहीं आया है अभी तोग चो हमारा आप वेस्ट पर लिंक डिस्ट्रीशन में मिल जाएगा क्लिक करके आप जा सकते क्योंकि मैं आपको डेली आपडेट करते रहता हूं वीडियो को आपडेट कर नहीं सेकते लेकिन आपको वेस्ट पर आपडेट देखने को मिल जाएगा तो आप वेस्ट पर देख सकते लिंक डिस इस्ट्रीशन में देखने को मिल जाएगा आप और में आपको डेली अपडेट करते रहता हूं नहीं तो हमारा टेलीग्राम चनल पर आप जोइन कर सकते हम पर यहां पर आपको देखने को मिल जाएगा